चैप्टर नंबर सेवन का ये क्वेश्चन है जो कि वो बिल्कुल वही क्वेश्चन है जो हमने लास्ट क्लास लास्ट लेक्चर पे सॉल्व किया। मैट्रिसेस का है चैप्टर नंबर सेवन का मतलब कि फाइंड भी वैसे ही करना है ऐसे हमने लास्ट टाइम किया, बस ये कि वैल्यूज थोड़ी डिफरेंट है। तो ये कि मैंने कहा था एक क्वेश्चन और कर लेंगे तो थोड़ा रिवाइज हो जाएगा, जो इंटरेस्टेड हैं, जो पढ़ रहे हैं उनके लिए हो जाएगा। ठीक है, अब ये है कि देखिए हमारे पास ए की वैल्यू गिवन है मैट्रिक्स की, मैट्रिक्स मेगा मैट्रिक्स गिवन है, कह रहे हैं कि ए Inverse फाइंड आउट करो। ए Inverse फाइंड आउट कर लेंगे। ए Inverse मालूम करने का फार्मूला पता है हमें। ए Inverse फाइंड आउट करने का फार्मूला होता है adjoint of A divide by determinant of A. ये हमें फार्मूला पता है। डिटर्मिनेंट मालूम करते हैं। डिटर्मिनेंट मालूम करने का फार्मूला होता है A D minus B C. First value A होती है, second value B, third D and fourth B. इसमें फर्स्ट ए है, ए थ्री है, डी इसमें क्या है फोर है, बी इसमें क्या है टू है एंड सी इसमें क्या है फाइव है। ये हो गया A B C D, A D minus B C. Three four ज़ा ट्वेल्व माइनस टू फाइव ज़ा टेन, तो टू में ट्वेल्व में से टेन गया, आंसर बचा टू। तो किसी भी मैट्रिक्स का आंसर डिटर्मिनेंट जो होता है वो ज़ीरो नहीं आना चाहिए, तो वो नॉन सिंगुलर हो जाता है, आगे सॉल्व नहीं होता। अब इसका टू आए ज़ीरो से बड़ा ईजिली आराम सॉल्व हो जाएगा। हमने क्या निकाल लिया, सबसे पहले डिटर्मिनेंट मालूम करते हैं किसी मैट्रिक्स का। अब फाइंड आउट करेंगे एडजॉइंट। एडजॉइंट कैसे फाइंड आउट करते हैं? एडजॉइंट ही बहुत ईजी है। एडजॉइंट में क्या करते हैं, ए और डी की साइड चेंज करते हैं, ए और डी की साइड चेंज करते हैं, जगह तब्दील करते हैं। डी की जगह ए की वैल्यू, ए की जगह डी की वैल्यू, और बी और सी के साइन चेंज करते हैं, उनकी जगह चेंज नहीं करते। तो क्या हो जाएगा, प्लस टू है minus two and plus five है और क्या हो जाएगा ये माइनस फाइव। ये हो गया एडजॉइंट भी हमारा। अब ये दोनों वैल्यूज Inverse के फॉर्मूले में रख देते हैं। एडजॉइंट ऑफ ए क्या निकला है हमारा, adjoint of A four minus five minus two three. नीचे क्या है डिटर्मिनेंट, डिटर्मिनेंट के आंसर हमारे पास टू निकला, हमने टू लिख दिया। अब क्या हो रहा है, ये पूरा मैट्रिक्स डिवाइड हो रहा है टू से, तो देखें एक एक करके सारे नंबरों को टू से डिवाइड कर देंगे। Four divide by two, minus five divide by two, minus two divide by two and three divide by two. ठीक है जी। अब इसमें जो जो कैंसिल हो रहा है वो कर दें आप। ये कैंसिल हो रहा है टू वन, मैं थोड़ा डिफरेंट पेन से करता हूँ। टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, टू वन ज़ा टू, टू वन ज़ा टू, बाकी और कुछ भी कैंसिल नहीं हो रहा है क्योंकि बाकी डिफरेंट है सारे। अब जो बचा आंसर हमने लिख लिया। ए Inverse का आंसर क्या बचा हमारे पास, टू अपॉन वन तो डिनोमिनेटर में वन नहीं आता, टू लिख दिया। माइनस फाइव अपॉन टू इसमें कुछ कैंसिल नहीं हुआ था, इसमें कैंसिल हो गया था, माइनस का वन बच गया, इसमें कुछ कैंसिल नहीं होगा, थ्री अपॉन टू। ये हमारे पास ए Inverse निकल गया, जो कि हमें कहा था कि भाई ए Inverse फाइंड आउट करें, कर लिया। अब कह रहे हैं कि वेरीफाई करें ए डॉट ए Inverse बराबर होता है आई के। आई फॉर बता दिया था मैंने वन जीरो जीरो वन, मतलब कि ए डॉट ए Inverse को करोगे dot mean multiply dot product है, तो ए डॉट ए Inverse करोगे तो आंसर आपके पास वन जीरो जीरो वन आएगा। ये बात आपको प्रूफ करनी है। अब बहुत ईजी है, क्या फाइंड आउट करना है, ईजी है, क्या फाइंड आउट करना है, A dot A inverse. A पहले लिखा हुआ है तो ए का मैट्रिक्स पहले आ जाएगा। ए का मैट्रिक्स सवाल में है three two five four, dot आ गया। ए Inverse लिखा हुआ है, ए Inverse अभी हमने मालूम करा है two minus one minus five upon two और थ्री अपॉन टू। अब देखें किसी सवाल में कहते हैं ए Inverse फाइंड आउट करें तो सवाल यहाँ पे एंड हो जाएगा। अब इधर हमें आगे भी इंस्ट्रक्शन दी हुई है तो जब ही सवाल आगे कंटिन्यू जा रहा है। अब मल्टीप्लाई करना है, मल्टीप्लाई करना सिखाया था मैंने लास्ट लेक्चर में। पहली रो को पहले कॉलम से करेंगे, पहली रो को दूसरे कॉलम से करेंगे, पहली रो को पहले कॉलम से करेंगे, पहली रो को दूसरे कॉलम से करेंगे। ये पहली रो है, ये पहला कॉलम है। पहले नंबर को पहले नंबर से करा, दूसरे नंबर को दूसरे नंबर से करा, बीच में प्लस का साइन आ गया। पहली रो को पहले दूसरे कॉलम से करेंगे, पहले नंबर को पहले नंबर से करा, दूसरे नंबर को दूसरे नंबर से करा, बीच में प्लस का साइन आ गया। पहली रो को पहले कॉलम से करा, पहली रो को दूसरे कॉलम से करा, ये मैंने लिख भी दिया, आसानी रहेगी, कर दिया। अब देखें पहली रो को दोनों से कर लिया, अब दूसरी रो को पहले कॉलम से, ये दूसरी रो है, पहले नंबर को पहले नंबर से, दूसरे नंबर को दूसरे नंबर से, बीच में प्लस का साइन। फिर वही पहली दूसरी रो को दूसरे कॉलम से, फाइव पहले नंबर को पहले नंबर से और दूसरे नंबर को दूसरे नंबर से, इधर लिख भी देता हूँ मैं दूसरी रो को, ठीक है। अब सिर्फ सिंप्लीफाई करना है इसे। ए डॉट ए Inverse बराबर होता है, अब जो कैंसिलेशन हो रही है कैंसिलेशन कर लेंगे, जो नहीं होगा वो नहीं करेंगे। थ्री टू ज़ा सिक्स प्लस ऐसे ही आ गया, क्रॉस में है टू से टू कैंसिल, क्या बच गया, माइनस का फाइव बच गया, माइनस का है तो इसमें से ब्रैकेट में लिख दिया। इधर थ्री को माइनस वन से करा माइनस थ्री, ये क्रॉस में है टू से टू कैंसिल, क्या बच गया, प्लस का थ्री, ठीक है जी। फाइव टू ज़ा टेन प्लस ऐसे ही आ गया, ये क्रॉस में है टू और फोर, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, क्या बच गया, टू और माइनस फाइव, टू को माइनस फाइव से मल्टीप्लाई करा माइनस का टेन आंसर आया, ठीक है। फाइव को माइनस वन से करा माइनस फाइव प्लस टू और फोर क्रॉस में है, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, क्या बचा टू थ्री ज़ा सिक्स, सिक्स। अब लास्ट स्टेप है मेरे ख्याल से हमारा ये A dot A inverse equals to six plus minus minus five plus three minus three cancel zero, ten plus minus minus ten और माइनस प्लस माइनस सिक्स में से फाइव गया वन बचा। बड़ी वाली वैल्यू का साइन आता है, सिक्स बड़ा है तो उसका प्लस का साइन है, प्लस का आएगा, प्लस लिखते नहीं। ए डॉट ए Inverse क्या बच गया हमारे पास, सिक्स में से फाइव गया वन, ये वाला ज़ीरो ऐसे ही आ गया, plus ten minus ten cancel zero, ये वाला वन ऐसे ही आ गया। देखिए लास्ट क्लास जैसे हमारा ये प्रूव हो गया या वेरीफाई हो गया। ठीक है जी, वही वन ज़ीरो ज़ीरो वन आया जो हमें फाइंड करना था। तो हमारे अगर यहाँ से यहाँ तक स्टेप करेंगे, चाहे थोड़ी गंदगी हो जाए, लेकिन आपको मार्क्स फुल मिलेंगे। मैं इसमें यही है कि आपको आंसर लाना है स्टेप बाय स्टेप करके, चाहे आपकी जितनी भी गंदगी करें और रफर करें, काटे पीटे, आंसर आना चाहिए। ठीक है जी, thank you very much, अल्लाह हाफिज़। ये दो इक्वेशन Cramer's rule सॉल्व करनी है, five x minus two y equals to one और two x minus y equals to zero. भाई देखिए जो एक्स है वो इसे ए सपोज करेंगे, जो वाई है उसे बी सपोज करेंगे, मतलब जो उसकी वैल्यू है कांस्टेंट जो है, और जो राइट साइड में जो कांस्टेंट नंबर है उसे सी सपोज करेंगे। तो क्या बन गया, ए की वैल्यू क्या बन गई फाइव, बी की वैल्यू माइनस टू और सी की वैल्यू वन। अब नीचे एक और इक्वेशन है, उसमें भी ऐसा ये ए बी और सी, तो डिफरेंस के लिए लिख देते हैं ये ऊपर वाली ए वन नीचे वाली ए टू, ऊपर वाली बी वन नीचे वाली बी टू, ऊपर वाली सी वन नीचे वाली सी टू। ठीक है, मतलब कि ए वन की वैल्यू अगर ऐसे देखा जाए, ए वन की वैल्यू फाइव हो गई, ठीक है, ए टू की वैल्यू टू हो गई, ठीक है, अब बी वन की माइनस टू, बी टू की minus one and C one की वन एंड सी टू की टू ज़ीरो। यहाँ तक बात समझ में आ जाती है तो फिर आगे बढ़ते हैं। अब, अब आगे देखें, हमें तीन फार्मूला इसमें लगाने हैं, एक निकालना है डी का, फिर दूसरा निकालना है डी एक्स का और तीसरा निकालना है डी वाई का। पहला डिटर्मिनेंट निकालेंगे डी का। डिटर्मिनेंट की पहले डी के फॉर्मूला क्या हुआ, A one A two B one B two, मतलब दोनों उसमें राइट इक्वल्स टू के लेफ्ट साइड की वैल्यूज आएंगी, A one A two B one B two. ये लिख लिया हमने। डिटर्मिनेंट निकालें डी का, A one A two B one B two. अब क्या होगा, ए वन ए टू की बी वन बी टू की वैल्यूज हमें पता है, वो रखेंगे और क्रॉस मल्टीप्लाई सॉल्व कर लेंगे। दूसरा निकालेंगे डी एक्स का। एक्स जब एक्स आ रहा है, ये एक्स आ रहा है, जो जिसका फॉर्मूला लगाएंगे उसकी वैल्यू नहीं आएगी। डी एक्स लगा निकालना है तो एक्स की वैल्यू हट जाएंगी, उसकी जगह सी की वैल्यू आ जाएगी। तो क्या फॉर्मूला बन गया, C one C two B one B two. यहाँ तक बात समझ में आती है तो दूसरा ये फॉर्मूला देख लें, C one C two B one B two, ये डी एक्स का बन गया। अब तीसरा है डी वाई का, वाई की वैल्यूज ये रही, ये हट जाएंगी, इनकी जगह सी की वैल्यूज आ जाएंगी। तो फॉर्मूला क्या बन जाएगा, A one A two C one C two. ये फॉर्मूला देख लें, बात समझ में आ जाती है तो फिर आगे बढ़ते हैं।
ठीक है, अब देखें फार्मूला सबसे पहले डी का सॉल्व कर रहे हैं, डिटर्मिनेंट डी का सॉल्व कर रहे हैं तो बहुत ही सिंपल है, A one A two B one B two, five two minus two and minus one. ठीक है, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, बहुत सिंपल है, यहाँ पे लिख देता हूँ फार्मूला, ऐसे याद कर लें, A D minus B C से सॉल्व करना है। पहली वाली वैल्यू ए, दूसरी वाली वैल्यू बी, तीसरी वाली सी, चौथी वाली डी, ऐसे कर लें। ए की जगह ए आ गया, डी की जगह माइनस वन आ गया, माइनस फार्मूले का ऐसे ही आ गया, बी की जगह माइनस टू और सी की जगह ओनली टू। <coughs> फाइव को माइनस वन से मल्टीप्लाई करा माइनस फाइव, ये वाला माइनस फार्मूले का ऐसे ही आ गया। माइनस टू को टू से मल्टीप्लाई किया तो क्या आ गया आंसर, माइनस का फोर। माइनस का था इसीलिए ब्रैकेट में लिखा क्योंकि पहले वाला माइनस जब दूसरे वाले माइनस से मल्टीप्लाई होगा तो वो अपने आप को प्लस कर लेगा, इसीलिए हमने ब्रैकेट में लिखा। तो क्या बन गया, माइनस फाइव ऐसे ही रहा, माइनस माइनस प्लस फोर, क्या आंसर बन गया इसका, minus five plus four is equals to minus का वन। कैसे, माइनस प्लस माइनस, फाइव में से फोर गया वन बचा। हमेशा प्लस माइनस में ग्रेटर वैल्यू का साइन आता है, तो फाइव ग्रेटर है तो फाइव की वैल्यू का साइन आ गया, तो ये किसका है, तो फाइव की वैल्यू का साइन आ गया, तो ये किसका डिटर्मिनेंट निकल गया भाई, डी का। दूसरा किसका निकालना है, डी एक्स का। तो ये लाइन बना लेते हैं कि एक ही पेज में फॉर पेपर का क्वेश्चन सॉल्व हो जाए, पेज चेंज ना करना पड़े, आपको ही प्रॉब्लम होगी और मुझे भी होगी। डी एक्स का बहुत सिंपल है, डी एक्स ऐसे ही रहा, वैल्यूज आपको ऊपर निकाल सिखा दी हैं, वो तो बहुत आप तो सिर्फ कॉपी पेस्ट करना है। One zero B one B two गया माइनस टू माइनस का वन, वही क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे। ये फार्मूला सिर्फ ऐसे ही लिखा था समझाने के लिए, लिखने की ज़रूरत नहीं है आपको, डायरेक्ट कर लेते हैं one minus one minus two and zero. ठीक है, वन को माइनस वन से मल्टीप्लाई करा, आंसर आ गया माइनस वन, ये वाला माइनस ऐसे ही आ गया। माइनस टू को जीरो से करा, आंसर क्या आ गया, जीरो। तो ये मत बोलिएगा माइनस का जीरो आएगा, जीरो प्लस का हो माइनस का हो कोई फर्क नहीं पड़ता। Minus one minus zero is equals to minus one, तो डी एक्स का आंसर क्या आ गया हमारे पास। अब देखिए पहला वाला मैं थोड़ा स्लो स्लो समझाया, अब इनमें इसमें सेम मेथड हुआ है, वैल्यूज चेंज है। तो तीसरा है डी वाई, इधर लाइन ड्रॉ कर लेते हैं कि मिक्सअप ना हो। डी वाई का वही A one A two C one C two value सिर्फ कॉपी पेस्ट करनी, five two one and zero. ठीक है, वही cross multiply five zero one and two, five zero ज़ा ज़ीरो, वन टू ज़ा टू, तो zero minus two is equals to minus two, तो डी वाई का आंसर हमारे पास क्या आ गया, माइनस टू। अच्छा, हमें D D x D Y हमने क्यों निकाला, क्योंकि हमें दो वैल्यूज़ निकालनी है, जो कि पहली वैल्यू होगी एक्स की एक्स के मालूम एक्स की वैल्यू मालूम करनी, इसका फार्मूला होता है डी एक्स डिटर्मिनेंट का और D determinant determinant of D और डिटर्मिनेंट एक्स की वैल्यू आएगी। वाई इसका आंसर क्या है? डिटर्मिनेंट ऑफ डी वाई और डिटर्मिनेंट ऑफ डी इन दो चारों के आंसर हमें पता है, सिर्फ लिखने हैं। डिटर्मिनेंट ऑफ डी एक्स कितना आया? Minus one determinant of D कितना आया? माइनस वन तो minus one minus one cancel क्या बचा? माइनस से माइनस कैंसिल क्या बचा? वन बचा। तो एक्स का आंसर क्या आ गया? वन आ गया। अब ये मत बोलिएगा वन से वन काट दिया जीरो हो जाए, ऐसा नहीं होता। D Y determinant D Y का आंसर क्या आ गया? माइनस टू और डिटर्मिनेंट डी का आंसर क्या आ गया? माइनस वन माइनस से माइनस कैंसिल तो डिनोमिनेटर में कभी भी वन नहीं आता तो इसका आंसर क्या आ गया? टू दोनों के आंसर निकल गए एक्स और वाई तो इसका सोल्यूशन सेट बना लेते हैं सेंटर में। ये लास्ट में बनता है। पहले एक्स की वैल्यू आती है वन फिर वाई की वैल्यू आती है टू ये हो गया हमारा आंसर ठीक।